वेल्कम टू माई चैनल कल्यानी ब्यूटी ब्लॉगर आज मैं आपको बताने वाली हूं कि सिर्फ प्रोडक्त यूज करके कैसे बिगनर मेकप कर सकते हैं तो चलो गाइस स्टार्ट करते हैं यहां पर मैंने लेकमी का फावडेंशन ले लिया है और फर्स्ट प्रोडेक्ट यहीं है और मैं इसको डैब डैब करके अपने फेस पर लगा लूँगी और मुझे नेचुरल ही रखना है मेकप तो इस वजह से मैं ज्यादा फावडेंशन का यूज नहीं करूंगी इतना यहां पर मैं फावडेंशन को डैब डैब करके लगा ली हूँ और यहां मैं ब्रस की सहायता से अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी आप स्पंज या ब्रस से या फिर अपने उंगलियों की सहायता से अच्छे से ब्लेंड कर सकते हो तो यहां मैं आखों पर भी लगा लूँ हूं और यहाँ पर मैंने वीडियो को फास्ट फारवर्ड कर दिया था ब्लेंड कर रहे थी क्योंकि ज्यादा टायम लग रहा था मुझे वीडियो बहुत लांग नहीं करना है तो यहाँ पे मैंने लगा लिया पर कहांग न दीकि फेस पर फिर भाल हटने पर भी तो गाईश्य से फाउडिएन को बिलेंद करें तो यहाँ पर फाउडिटन média ंटन हो गया है मेरा तो फिर यहाँ पर Reviewaming का फेस्ट els Patreon अज़िन दूंगी ताकि मेंसां करकेद कर के लगाऊँ और यहां पर भी फीस पाउडर को में करकर की लगा ले रही हूं ब्रश खायता से और थोड Until power अब तो आप देख रहा हूं मैं कितने से तो आप अच्छे से मिलाओ यहां पर मैंने वीडियो हो जैसा कि आपको बताए फास्ट फारवड कर दी हो तो आप इतना माइंड मत करना तो गाइस यहां पर मेरा अलमुस्ट डन हो गया फेस पाउडर भी तो फिर मैं यहां पर ले ले रही हूं लिपिस्टिक जो की मास का है कि मैंने बहुती कम प्राइज में लिया था अच्छे प्राइज में मिल गया था तो गाइस यहां थे हां पर मैं आई सेडो का भी थोड़ा से आइसडो के लिए ही लिपिस्टिक का ही यूज करूँगी पांच प्रोडेट्ट यूजज करना है मुझे तो पांच प्रोडेक तो थोड़ा कम हो तो गाइस यहां पर इस वाले मैं ऐसी सेम ही करूँगी और ताकि पिंकी पिंकी लगे और डार्क सरकर्स भी छुप जाए तो गाइस यहां पर देख रहे हो आप मैं अच्छे से बिलेंड कर रही हूं उंगलियों के साथा से तो यहां पर आइसेडो मेरा ड करके लिपिश्टिक लगा रही हूं तो गयल देखो यहां पर मैं लगा ले रही हूं दो तरीके होते हैं आप या तो ऐसे करके अपने जैसे चीक पर रोजी कर सकते हो या लिपिश्टिक लगाया हो तो ऐसे मिला सकते हो या तो फिर आप तीन उंगलियों की साहता से जैसे यहां पर गाइज यह वाला सिंपल तरीका था और अच्छा भी था गाइज तो यहां पर मैं यही लिपिष्टिक का भी यूज़ करूंगी जोगी मुझे पसंद है तो आप देख रहो पिंक लिपिष्टिक से आई से अडो और गाल को भी रोजी और गाइज लिपिष्टिक भी यूज़ हो गया तो इस तरीके से हमने तीन चीज़े यूज़ की और यह जादा मैं बहुत जादा फिल नहीं कर रही हूं जो जहां पर मुझे थोड़ा खाली खाली लग रहा है कॉर्णर पर मैं वहीं पर काजल की सायता से थोड़ा से लगा ले रही हूं ताकि मेरा आइब्रो से ठोजाए और आल्मोस्ट मेरे आइब्रो बने हुए हैं अच्छे से रगड़ तो अंगलियों के से तो वह सिट हो जाता है तो यहां पर मैं थोड़ा से फांडेंशन भी लगा दी लगा हुआ था ब्रस में जिसे ताकि ज्यादा ब्लैक ना दिखे और नॉर्मल रहे तो गाइस यहां पर और मैं ब्रस की सहायता से से कर दी तो एक्दम फाइ कि मेरा काजल ला ओपर नीचे दोनों तरफ लग जाए यहां पर मैं लाइनर लगा रही थी तो गाइस थोड़ा सा हिल गया तो मुटा हो गया तो कोई प्रॉप्लम नहीं है क्योंकि मुझे मुझे मुटा ही लाइनर पसंद है क्योंकि मुटा लाइनर अच्छा लगता है औ और लंबे में मुझे और पतले में लाइनर मुझे अतना खास नहीं लगता मैं अधिक तर्फ मोटे ही लाइनर लगाती हूँ तो यहां पर इस वाले करने की कोशिश करूंगी इसको तो यहां पर देखरों कुने कार्णर पर मैं स्मच कर रही हूं कोने के थरफ और को गाई Rudy मैं समच करने की खोशिस कर रही हम तो मैंने लिपिस्टिग से ले Фुर्व थोड़ा-थोड़ा फिंघ लगें तो अपप मायंड मत करना अप लिपिश्टिग तो गाइस आप माइंड मत करना और लगाने के बाद थोड़ा सा उंगलियों से साफ कर दो उंगली साफ होनी चाहिए तो पीछे की तरफ इसमच हुआ रहेगा और आगे तरफ क्लीन तो बहुत ही एकदम साफ और आपका मेकब एकदम लुक चिकना आएगा साफ आएगा फैला नहीं आएगा कि यहां बहुत मेकब किया है बहुत ही जैसे कहते हैं ना साफ सुत्रा मेकब एकदम तो उस तरीके से यहां पर मस्कारा मैंने लगा लिया है तो अलमुष ड़न हो गया गाइस हुए बेचेंग पहली बार हमने राज ये जाना मुहबत में कोई आशिक क्यों बन जाता है दीवाना अगर इकरार हो जाए किसी से तार हो जाए बड़ा मुश्किल होता है दिल को समझाना हुए बेचेंग पहली बार हमने राज ये जाना मुहबत में कोई आशिक क्यों बन जाता है दीवाना तसवर के हसी लम ही तेरा हिसास करते हैं तेरा जब सिक्र आता है तो मिलने को तड़पते हैं हमारा हाल ना बोचो के दुनिया भूल बैठे आपने मेरा ये लुक देख लिया गाईस तो इसे के साथ में करते हूं व्लोग का इन्ट बाय